हेलो फ्रेंड्स, आज का क्वेश्चन बेस्ड है इंडिया के सॉइल पर। मैंने इंडिया के सॉइल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस लिया है और अगर आप इस वीडियो से मैक्सिमम बेनिफिट चाहते हैं तो आप अपने नोट्स कॉपी और पेन साथ लेकर बैठे, नहीं तो ये वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं है। आप एक बार देखेंगे, कुछ देर के लिए माइंड में रहेगा, फिर डिलीट हो जाएगा। आप कोशिश कीजिए कि वीडियो को एक बार देखें, दो बार देखें, तीन बार देखें, अपने नोट्स को रिवाइज करें। इससे क्या होगा, इससे ये आपके माइंड में रिफ्रेश रहेंगे और रिकॉल करने में आपको मदद मिलेगी। तो मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, the world soil day is celebrated on. World soil day किस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है? The right answer is fifth of December. World soil day fifth December को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। विश्व मृदा दिवस कौन से दिन को मनाया जाता है? वह है फिफ्थ दिसंबर को मनाया जाता है। Question number two, the most fertile soil is, सबसे उपजाऊ मिट्टी इनमें से कौन मिट्टी है? The right answer is alluvial soil. Alluvial soil सबसे फर्टाइल मिट्टी है और ये इंडिया का 40% एरिया कवर करता है। इंडिया का 40% एरिया करता, कवर करता है और मोस्टली कहाँ पाया जाता है? नॉर्दर्न प्लेन्स में पाया जाता है। आप इसे याद रखेंगे। और एलुवियल सॉइल का ओल्ड एलुवियल सॉइल होता है उसको बांगर बोला जाता है और जो न्यू एलुवियल सॉइल है उसको खादर बोला जाता है। आप इसको याद रखेंगे। सबसे उपजाऊ मिट्टी है, सबसे उपजाऊ मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी। Next question, question number third, red soil develops reddish colour due to which. Red soil किसके कारण रेड होता है, किसके कारण लाल होता है? The right answer is iron. Iron के कारण रेड सॉइल रेड होता है। और आयरन के अलावे आयरन ऑक्साइड भी एग्जाम में देता है, आप याद रखेंगे आयरन ऑक्साइड। और आयरन ऑक्साइड न देकर कभी-कभी हेमेटाइट भी देता है। हेमेटाइट जो कि आयरन का एक ओर है। हेमेटाइट क्या है? आयरन का ओर है, आप याद रखेंगे। लाल मिट्टी किसके कारण लाल रंग विकसित करती है? द राइट आंसर इज लोहा। लोहा के कारण लाल मिट्टी लाल रंग विकसित करती है।
Which soil is formed as a result of weathering of metamorphic and igneous rocks? Metamorphic और इग्नियस रॉक्स के वेदरिंग से कौन सा सॉइल बनता है? The right answer is red soil. Metamorphic और इग्नियस रॉक्स के वेदरिंग से रेड सॉइल बनता है। और एलुवियल सॉइल कैसे बनता है? एलुवियल सॉइल बनता है नदी द्वारा जो सिल्ट डिपॉजिट किया जाता है उसके द्वारा एलुवियल सॉइल बनता है। लेटेराइट सॉइल कैसे बनता है? लेटेराइट सॉइल बनता है इंटेंस, इंटेंस लीचिंग की वजह से, यानी कि वैसा एरिया जहाँ पर हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल होता है और वहाँ की जो मिट्टी होती है हमेशा पानी से ढकी रहती है, जहाँ पर पानी का जमाव अधिक होता है वहाँ पर लेटेराइट सॉइल पाया जाता है। और जो ब्लैक सॉइल है, ये ब्लैक सॉइल बनता है वॉल्केनिक रॉक्स से, वॉल्केनिक रॉक्स, वॉल्केनिक रॉक्स की वजह से ब्लैक सॉइल बनता है। अर्थ से जो लावा निकलता है उससे जो मिट्टी बनती है वो ब्लैक सॉइल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कायांतरित और आग्नेय चट्टानों के अपक्षय के परिणाम स्वरूप कौन सी मिट्टी बनती है? वो मिट्टी है लाल मिट्टी, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, which soil is highly moisture retentive? इनमें से कौन सी मिट्टी है जो सबसे ज़्यादा मॉइस्चर कंटेन करती है? The right answer is black soil. Black soil सबसे ज़्यादा मॉइस्चर रिटेन करती है। और ब्लैक सॉइल को क्या बोला जाता है? रेगर सॉइल भी बोला जाता है, रेगुर सॉइल, आप याद रखेंगे। और ब्लैक सॉइल में ही सेल्फ प्लोइंग होता है। सेल्फ प्लोइंग, सेल्फ प्लोइंग मतलब यानी कि जो ब्लैक सॉइल होता है जब ये मिट्टी सूखती है इसमें बड़ी बड़ी दरारें आ जाती हैं, इसके कारण इसको सेल्फ प्लोइंग भी बोला जाता है। कौन सी मिट्टी अत्यधिक नमी धारण करने वाली होती है? वो है काली मिट्टी। Next question, question number six, which soil is internationally known as tropical chernozems? Tropical chernozem के नाम से किस मिट्टी को इंटरनेशनली जाना जाता है? The right answer is black soil. Black soil को ट्रॉपिकल कैनोजेम के नाम से जाना जाता है इंटरनेशनली। किस मिट्टी को उष्णकटिबंधीय चेर्नोजेम के रूप में जाना जाता है? वो है काली मिट्टी। Number seven, which soil is use for making bricks and for use in house construction? कौन सी मिट्टी को घर बनाने या ईंटें बनाने में उपयोग की जाती है? The right answer is laterite soil. Laterite soil का घर बनाने और ईंट बनाने में उपयोग किया जाता है और लेटेराइट सॉइल में आयरन ऑक्साइड पाया जाता है। क्या पाया जाता है? Iron oxide. और इसके अलावा एक और कंपाउंड पाया जाता है, एल्यूमिनियम कंपाउंड। एल्यूमिनियम कंपाउंड आप याद रखेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आयरन ऑक्साइड के अलावा लेटेराइट सॉइल में और कौन सा कंपाउंड पाया जाता है, तो आप आंसर लगाएंगे एल्यूमिनियम कंपाउंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन, किस मिट्टी का उपयोग ईंटें बनाने और मकान बनाने के निर्माण में उपयोग किया जाता है? The right answer is laterite soil. Question number eight, soil suitable for tree crops like, यहाँ पर मिस्टेक हो गया, यहाँ पर हुआ केसिव नट। केसिव नट यानी कि केसिव नट यानी कि काजू को, काजू के लिए कौन सा सॉइल सबसे ज़्यादा सुटेबल होता है? The right answer is laterite soil. और केसिव नट के अलावा रबर, सिंकोना, एरेका नट और कॉफ़ी के लिए भी लेटेराइट सॉइल ही सुटेबल होता है। कौन कौन सा? रबर, सिंकोना, एरेका नट और कॉफ़ी के लिए भी, ये सब के लिए भी लेटेराइट सॉइल ही उपयोगी होता है, यानी कि सुटेबल होता है। लेटेराइट सॉइल मोस्टली कहाँ पाया जाता है? लेटेराइट सॉइल मोस्टली पाया जाता है तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में और केरला में, आप याद रखेंगे। काजू जैसी वृक्ष फसलों के लिए उपयुक्त मिट्टी है, वो मिट्टी है लेटेराइट मिट्टी। Question number nine, which element is advised to add to solve the problem of salinity in the soil? Soil में सैलिनिटी को कम करने के लिए कौन से एलिमेंट का उपयोग किया जाता है? Salinity in the soil means, salinity in the soil means कि वैसा एरिया जहाँ पर बहुत ज़्यादा कल्टीवेशन होता है और बहुत ज़्यादा सिंचाई का, इरिगेशन का उपयोग किया जाता है, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर का उपयोग किया जाता है, ऐसे एरिया में जो सॉइल होता है वो सैलाइन हो जाता है। उस सैलिनिटी को कम करने के लिए हम जिप्सम का उपयोग करते हैं। आप इसको याद रखेंगे, कौन से एलिमेंट का? जिप्सम का हम लोग उपयोग करते हैं। मिट्टी में लवणता को, लवणता की समस्या को हल करने के लिए किस तत्व को मिलाने की सलाह दी जाती है? वो है gypsum. Next question, question number ten, which of the following is a nitrogen fixing bacteria? इनमें से कौन नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है? The right answer will be all of these. ये सब राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एनाबेना, ये सारे क्या हैं? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, ठीक है। और ये कहाँ पाई जाती हैं? लेजुमिनियस क्रॉप्स में। Leguminous, M I N O U S, leguminous crops में ये पाई जाती हैं। ये क्या करती हैं? ये जो बैक्टीरिया होती हैं एटमॉस्फेयर से, वातावरण से नाइट्रोजन को कलेक्ट करती हैं और कलेक्ट करके इसको अमोनिया में चेंज करके अर्थ में रिलीज कर देती हैं। क्या करती हैं? अमोनिया बदलकर अर्थ में रिलीज कर देती हैं और सॉइल को फर्टिलिटी प्रदान करती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन नाइट्रोजन स्थिर करने वाला जीवाणु है? वो है सभी, सभी हैं इसमें, Anabaena, Azotobacter, Rhizobium. Next question, question number 11, saline soil is also known as. Soil, saline soil को और किस नाम से जाना जाता है? वह है सोलोन चौल के नाम से जाना जाता है। खारी मिट्टी को किस नाम से भी जाना जाता है? खारी मिट्टी को सोलोन चौल नाम से भी जाना जाता है। Question number 12, the honeycomb structure is found in which soil? Honeycomb structure किस सॉइल में पाया जाता है? The right answer is laterite soil. Laterite soil में हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर पाया जाता है। मधुकोश की संरचना किस मिट्टी में पाई जाती है? वो है लेटेराइट मिट्टी। Next question, question number 13, the another name of acid और अल्कलाइन सॉइल is. Acid और एसिड और अल्कलाइन सॉइल का दूसरा नाम और क्या है? The right answer is Kalar. और एसिड और अल्कलाइन सॉइल को डिफरेंट एरिया में डिफरेंट नेम से बोला जाता है, जैसे कि उसको रेह बोला जाता है, उसर बोला जाता है, राकर बोला जाता है, थूर बोला जाता है, कार, चुपान आदि नामों से भी जाना जाता है, लेकिन मोस्टली ये कलार पूछता है। अम्लीय या क्षारीय मिट्टी में से एक है, यह है कलार। Next question, question number 14, which of the following is not a tropical soil? इनमें से कौन ट्रॉपिकल सॉइल नहीं है? ब्राउन सॉइल। ब्राउन सॉइल क्या है? ट्रॉपिकल सॉइल नहीं है। निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय मिट्टी नहीं है? उष्णकटिबंधीय मिट्टी नहीं है, वो भूरी मिट्टी ही नहीं है। Question number 15, how many types of soil are found in India? India में कितने प्रकार के सॉइल पाए जाते हैं? The right answer is 8। India में 8 प्रकार के सॉइल पाए जाते हैं और कभी कभी 7 भी देता है, 9 भी देता है, लेकिन जो 8 है ये आई सी ए आर द्वारा अप्रूव्ड है, Indian Council of Agriculture and Research द्वारा अप्रूव्ड है। और वर्ल्ड में मेजर कितने टाइप के सॉइल पाए जाते हैं? वर्ल्ड में, वर्ल्ड में मेजर 12 प्रकार के सॉइल पाए जाते हैं, आप इसको याद रखेंगे, 12। भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? भारत में मेनली 8 प्रकार की मिट्टी पाई जाती है।
Question number sixteen, Karivas a type of soil deposit is found in which state. Kariva जो एक प्रकार का मिट्टी है, डिपॉजिट है, जो किस स्टेट में पाया जाता है, वो है जम्मू एंड कश्मीर। कश्मीर के, जम्मू एंड कश्मीर के कश्मीर वैली में पाया जाता है, आप इसे याद रखेंगे। और जो करीवाज है, करीवाज क्या है, एक लक्स्ट्राइन डिपॉजिट है, लक्स्ट्राइन, लक्स्ट्राइन डिपॉजिट है, आप इसको याद रखेंगे। करीवाज एक प्रकार की मिट्टी और जमाव किस राज्य में पाया जाता है? The right answer is Jammu and Kashmir. Which of the following soil is most suited for tea plantation? Tea plantation के लिए इनमें से कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा सूटेबल होगी? The right answer is acidic soil, acidic soil. निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय के बगान के लिए सबसे उपयुक्त है? वो है अम्लीय मिट्टी। Question number eighteen, deposition of translocated cations in the B horizon is. Deposition of translocated cations by rain water, by rain water in the B horizon is. Rain water के द्वारा जो सॉइल का जो ऊपर का जो सॉल्ट होता है उसको एक जगह डिपोजिट कर, सॉइल वाटर है एक जगह डिपोजिट कर देती है और उस डिपोजिशन को क्या बोला जाता है? कैलिके बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कैलिके, जो कि मोस्टली कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। किससे बना होता है? Calcium carbonate, C S C O three. आप इसे याद रखेंगे। बी क्षितिज में वर्षा जल द्वारा स्थानांतरित धनायनों का निक्षेपण है, वो है कैलिचे, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। The natural process of soil formation is called. Soil का नेचुरल, सॉइल बनने का नेचुरल प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? वो है, उसको बोला जाता है, उसको बोला जाता है पेडोजीनेसिस, उसको बोला जाता है पेडोजीनेसिस। और सॉइल के फॉर्मेशन के स्टडी को पेडोलॉजी बोला जाता है, पेडोलॉजी, आप इसको याद रखेंगे। मृदा निर्माण की प्राकृतिक प्रक्रिया कहलाती है pedogenesis, pedogenesis. Question number twenty, the transfer of minerals from top soil to sub soil through soil water is called. उसको बोला जाता है लीचिंग। क्या बोला जाता है? लीचिंग। जो सॉइल होता है मिनरल्स का टॉप सॉइल से सब सॉइल में जाना की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? लीचिंग बोला जाता है। मिट्टी के पानी के माध्यम से ऊपरी मिट्टी से अपमृदा में खनिजों के स्थानांतरण को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है, उसको कहा जाता है निक्षालन।
फिर याद रखेंगे। Question number twenty one, which of the following states has very little alluvial soil? इनमें से किस स्टेट के पास सबसे कम मात्रा में एलुवियल सॉइल है? वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के पास सबसे कम मात्रा में एलुवियल सॉइल है। निम्नलिखित में से किस राज्य में बहुत कम जलोढ़ मिट्टी है? वो है मध्य प्रदेश। आप इसे याद रखेंगे। Question number twenty two, the soil which is a mixture of sand, clay and silt is known as. वैसा मिट्टी जो सैंड, सैंड, क्ले और सिल्ट तीनों का मिक्सचर हो, उस सॉइल को बोला जाता है लोमी सॉइल। वह मिट्टी जो बालू मिट्टी और गाद का मिश्रण होती है कहलाती है दोमट मिट्टी। याद रखेंगे। इस प्रकार मैंने इंडिया के सॉइल से रिलेटेड 22 क्वेश्चंस कराया। उम्मीद करूंगा आप इसे पसंद करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.